उत्तर प्रदेश में पंचायत चुनाव को लेकर के बीजेपी एक्टिव मोड में है। ग्राम सभा के जरिए कहीं ना कहीं आने वाले पंचायत चुनाव में सीधा संवाद होगा। हमारे साथ में बात करने के लिए प्रदेश अध्यक्ष स्वतंत्र देव सिंह जी हैं। किस तरीके से ये जो पंचायत का चुनाव है इस बार तमाम मंत्री से लेकर के एमएलए, सांसद सभी जनता तक पहुंचेंगे, क्या सोचे इसके पीछे पंचायत चुनाव के मद्देनजर?
देखिए, जो पंचायती व्यवस्था एक महत्वपूर्ण है। ग्राम प्रधान के माध्यम से गांव का विकास होता है, गांव की समस्या का समाधान होता है, गांव संपन्न बने, गांव विकसित हो, गांव का वातावरण ठीक रहे और गांव में कोई लड़े झगड़े न, ये प्रधान का बहुत अहम भूमिका होती है। वहाँ स्वच्छता हो, वातावरण अच्छा हो और एक दूसरे से दुश्मनी न करें, इसलिए चुनाव महत्वपूर्ण है। इसलिए भारतीय जनता पार्टी ने निर्णय, निर्णय लिया है कि ग्राम प्रधान, क्षेत्र पंचायत और ये सब छोड़ा जाए, ये सब चुनाव स्वयं जो लड़ता है लड़े। लेकिन जिला पंचायत का चुनाव पार्टी ने तय किया है कि जिला पंचायत सदस्य का चुनाव पार्टी लड़ेगी। सिंबल नहीं है लेकिन टिकट हम देंगे। तो ये लड़ने के लिए संगठन की एक संरचना बनी है। प्रदेश की टीम है, क्षेत्र की टीम है, जिले की टीम है और वार्ड की टीम है और ब्लॉक की टीम है। इसके अलावा नीचे भी ग्राम पंचायत संयोजक बनाया गया है कि ये सभी चुनाव लड़ेंगे और चुनाव सभी महत्वपूर्ण होते हैं। जो ग्राम प्रधान से लेकर लोकसभा तक ये चुनाव महत्वपूर्ण होते हैं। गांव का सदस्य भी महत्वपूर्ण होता है और जो भी नेता बनता है और लीडर बनता है, जो नेतृत्व करता है, ये सभी का दायित्व बनता है और स्वयं करते भी हैं। सभी तपस्वी होते हैं और करते हैं और जनता की खुशहाली इनके जीवन का लक्ष्य होता है, चाहे किसी माध्यम से बने। इसलिए चुनाव महत्वपूर्ण है। इसको लेकर तैयारी हम ग्राम स्तर की, वार्ड स्तर की हमारी बैठकें 26 से लेकर 2 मार्च तक होना था, संपन्न हो चुकी है। जिले स्तर पर 3 मार्च को बैठकें होना था, सभी जिला प्रभारियों को बैठक लेना था, लगता है वह भी संपन्न हो गया होगा। और 11 से लेकर 18 मार्च तक सभी गांवों में संपर्क करना था, बैठक करना है और ग्राम चौपाल करना है। ये भी ग्राम चौपाल सरकार के 4 साल पूरे हो रहे हैं, योगी सरकार की लोकप्रियता के 4 साल पूरे हो रहे हैं और एक से एक काम उन्होंने इस कार्यकाल में किया है। चाहे गुंडागर्दी का ए के फोर्टी सेवन लोग कर चलते थे, आज वो कंट्रोल है। चाहे राज्य का पर व्यक्ति आय का मामला रहा हो, पहले 45,000 हुआ करता था, आज पर व्यक्ति 95,000 है। जीडीपी का मामला है, आज जीडीपी 5 साल में, अगले 5 वर्ष में दुनिया में सबसे नंबर 1 की जीडीपी उत्तर प्रदेश की हो जाएगी।
इसलिए सभी क्षेत्रों में प्रधानमंत्री आवास हो, शौचालय हो, किसान सम्मान निधि हो, कन्या विवाह हो, कोरोना से महामारी हो, ये सभी चुनौतियों को अवसर में बदलने का योगी सरकार, केंद्र में आने मोदी सरकार ने किया है। तो प्रधानी के चुनाव भी महत्वपूर्ण है, इसलिए पार्टी पूरी तैयारी है और चुनाव लड़ने के लिए हम लोग तैयार हैं। इसलिए यह कार्यक्रम, मेरा अभियान सरकार के चार वर्ष पूरे होने पर गांव-गांव चौपाल भी होना है। प्रदेश के सभी मंत्रीगण, विधायकगण, सांसदगण और हमारे आयोग निगम के भी चेयरमैन, अन्य भी कार्यकर्ता प्रदेश के पदाधिकारी से लेकर जिला, क्षेत्र, मंडल के सभी पदाधिकारी नीचे निकलेंगे। और क्योंकि पार्टी कार्यकर्ता आधारित है और ये चुनाव भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं के लिए भी और जनता के लिए भी अहम चुनाव है।
एक महत्वपूर्ण सवाल यहाँ पे ये आ रहा है कि जिस तरीके से आपने तमाम योजनाओं की बात की, हम भी कई गांव में पहुंचे थे, हमीरपुर में किसान क्रेडिट कार्ड को लेकर के कहीं ना कहीं दिक्कत नजर आई। जो उज्ज्वला योजना है वहाँ पे भी महिलाएं अब चूंकि गैस के दाम बढ़ रहे हैं तो वो अब पलायन कर रही हैं फिर से चूल्हे की तरफ। आपको लगता है कि प्रधानों की क्या भूमिका होगी इस जो जितनी भी योजनाएं हैं इसको सुनिश्चित कराने में और साथ ही साथ उसका सतत जो है लाभ वो जनता को मिलता रहे?
देखिए, प्रधानों की तो अहम भूमिका ही है गांव में, इसीलिए कि प्रधान निष्पक्ष होता है। सरकार की योजनाएं, केंद्र राज्य सरकार की योजना लेकर गरीब तक जाता है, घर घर जाता है और सभी प्रधान ईमानदारी से काम करते हैं और ईमानदारी से जनता की सेवा करते हैं, गांव की सेवा करते हैं। इसलिए गांव का प्रतिष्ठित व्यक्ति को गांव वाले प्रधान बनाते हैं कि वह सेवा करेगा। जो आपने एक आध दो बिंदु उठाया है, चौबीस करोड़ की आबादी है, एक आध व्यक्ति कोई ऐसा हो सकता है, लेकिन देश से जो भी योजनाएं चलती हैं किसान सम्मान निधि, मैं गारंटी से कह सकता हूं कि एक रुपये का भ्रष्टाचार उसमें नहीं, चाहे किसान सम्मान निधि हो, चाहे प्रधानमंत्री आवास हो, चाहे बिजली का एक करोड़ तीस लाख के आसपास बिजली का कनेक्शन हो। आपसे ही पूछना चाहता हूं कि एक महिला का, गरीब महिला का, झोपड़पट्टी में रहने वाला, जब उसको पक्का मकान मिलता है ना, तो उसके जीवन में परिवर्तन आ जाता है, रहन सहन में परिवर्तन आ जाता है। और कहीं चूल्हा की जगह गैस मिल जाता है तो और परिवर्तन आ जाता है। सूर्यास्त की इंतजार करती नहीं है तो शौचालय भी बन जाए, जो सूर्यास्त की इंतजार शौचालय बन गया तो और उसके जीवन में परिवर्तन आता है, उसके बल, बच्चे बल, जिसके कारण ही, ये समूह के कारण ही आज राज्य के अंदर, देश के अंदर आदरणीय मोदी जी की लोकप्रियता है और राज्य के अंदर योगी जी की लोकप्रियता है।
आपको लगता है कि
आज जो गुंडे ए के फोर्टी सेवन लेकर घुमा करते थे, आज योगी सरकार का बुलडोजर चल रहा है उनके ऊपर।
आपको लगता है कि जो विषय होते हैं वो भी आप देश के विषयों के साथ जुड़ गए हैं, पंचायत से लेकर राज्य स्तर पे आप भी अपना काम लेकर के जनता के पास पहुंच रहे हैं, क्या आप चुनाव का माहौल भी एक स्तर पे आ गया है, चाहे वो लोकसभा का चुनाव हो या पंचायत का?
देखिए, गांव की अर्थव्यवस्था ठीक होना अति आवश्यक है।
गांव गरीब किसान की खुशहाली होना अति आवश्यक है। झुग्गी झोपड़ी, दलित, शोषित, वंचित, आदिवासी, गिरवासी, यदि ये मजबूत नहीं होगा तो देश की अर्थव्यवस्था ठीक नहीं हो सकती है। मार्केट भी इन्हीं के बदौलत चलता है। जब इनके खेत में फसल लहलाती है ना, और जब फसल इनके खलिहान में आता है, खलिहान से घर पर आता है, तो किसान के चेहरे पर चमक आती है। और किसान जब चमक आती है, जब उसके पैसे को लेकर मार्केट में जाता है, खरीदारी करता है कपड़े का, वस्त्र का, बर्तन का, सभी चीज़ों का, तो वह जाकर व्यापारी के चेहरे पर खुशहाली होती है। यानी शहर से आवश्यक है कि अर्थव्यवस्था का मजबूती के लिए गांव की खुशहाली ऐसी आवश्यक है। इसी कारण आदरणीय मोदी जी, योगी जी केंद्र गांव आधारित डेवलपमेंट करते हैं। यानी गांव को अच्छे रोड से जोड़ना है कनेक्टिविटी से, गांव में प्रधानमंत्री आवास से लेकर, यानी गांव को खुशहाली कैसे हो सकती है। किसान सम्मान निधि, एक परिवार में चार लोग भाई हैं, दो दो बिस्वा जमीन है, तो छः सौ के चौबीस हजार रुपये उनके खाते में पहुंचता है और एक रुपये, और उस रुपये से खाद, बीज, जुताई, बुआई, यानी एक रुपये उनके जेब का नहीं लगने वाला है और फसल खेत तक आ जाएगी, जो छोटे किसान हैं। तो ऐसे बहुत बड़े, बहुत बड़ी संख्या में किसान हैं और जो खाता खुलवाया गया, यानी सब कुछ किसान आते, चाहे किसान बीमा, प्रधानमंत्री बीमा योजना हो, उज्ज्वला योजना है, जितनी योजनाएं हैं प्रधानमंत्री की, और गरीबों को शादी करना इक्यावन हज़ार रुपया लड़कियों को मिल रहा है, घर में पुस्तकों, जूता, मोजा, पुस्तक, स्वेटर बांटने का शिक्षा है, कुपोषण का है, इलाज का पाँच लाख का आयुष्मान कार्ड है, ये सब जितनी योजनाएं हैं ना गांव की खुशहाली के लिए, और गांव खुशहाल होना अति आवश्यक है। इसलिए पंडित दीनदयाल उपाध्याय का जो सपना था अंत्योदय, पंक्ति के अंतिम व्यक्ति को सम्मान देना है, उसको पक्का मकान देना है, शिक्षा फ्री में देना है, इलाज के लिए पैसा देना है। अभ्युदय योजना इसलिए चलाया गया कि योगी जी ने जो चलाया है कि गरीब बच्चों को और सभी बच्चे उत्तर प्रदेश के ट्यूशन फ्री में आईएएस की तैयारी ये सब कर सकें, इसीलिए गांव आधारित भारतीय जनता पार्टी का संगठन है और कार्यकर्ता आधारित पार्टी है और कार्यकर्ताओं के अंदर ही भारतीय जनता पार्टी की आत्मा बसती है। ये पार्टी सुदृढ़ से सरकार और संगठन मिलकर गरीबों की सेवा करने का व्रत लिए हैं, इसी आधार पर हम सब आगे बढ़ते हैं।
अंतिम सवाल करना चाहूंगा, आपने किसानों की बात की और विपक्ष जो है खासतौर पर समाजवादी पार्टी आरएलडी के साथ में पश्चिमी उत्तर प्रदेश में किसानों के साथ खड़े होकर महापंचायत कर रही है। आपको लगता है कि पश्चिमी उत्तर प्रदेश खासतौर पर जाट बाहुल्य इलाकों में पार्टी को नुकसान हो सकता है, जिस तरीके का माहौल पिछले लगातार किसान आंदोलन को लेकर बना रहा?
देखिए, सपा, बसपा, किसान और ये तो आंदोलन करेंगे ही, उनकी पार्टियां हैं, हमारे सत्ता पक्ष के खिलाफ बोलेंगे और बोलने बोल बोलते हैं, लेकिन भारतीय जनता पार्टी में काम करने वाले समस्त कार्यकर्ता पश्चिमी उत्तर प्रदेश के, जाट के अलावा भी समस्त कार्यकर्ता और जाट कार्यकर्ता सब पार्टी के साथ खड़े हैं, आदरणीय मोदी जी के साथ खड़े हैं। और जो रिजल्ट अभी देखें आप, वो भविष्य का भी रिजल्ट यही रहेगा, यही लोकप्रियता है और संपूर्ण जाट भारतीय जनता पार्टी के साथ है और सभी समाज के सभी वर्ग भी साथ हैं। कोई एक जात का महत्व नहीं है, लेकिन सभी जात के लोग भारतीय जनता पार्टी के साथ खड़े हैं और जाट पूरा नेतृत्व खड़ा है। इसलिए सपा के और एलएलडी के प्रदर्शन, धरना ये तो करते, आज से थोड़ा करते हैं, रैली सभा हमेशा करते हैं। इन
akhilesh yadav आते कहते हैं 22 में आएंगे तो ईवीएम को हटा देंगे।
देखिए, क्षेत्रीय पार्टियों को फिर एक बार मैं बोलता हूँ, जो क्षेत्रीय दल है ना, केवल दो ही काम है, परिवार को आगे बढ़ाना, दूसरा राज्य को लूटना और गरीब को लूटना। राज्य के लूटने का मतलब कौन लूटा जाता है? क्या गुंडे लूटे जाते हैं? भ्रष्टाचारी लूटे जाते हैं? नंबर दो के काम करने वाले लूटे जाते हैं? नहीं भाई, रिक्शा चालक से लेकर गांव, गरीब, किसान, झुग्गी झोपड़ी के इंसान, आदिवासी, वनवासी, गिरवासी, जो योजनाएं सरकार के इनके पास पहुंचना चाहिए वो योजनाओं का बंदर बंदर बाट करते हैं और लूटते हैं, गरीब को लूटते हैं। इसलिए दूर दूर तक सपना देखना बंद करते हैं कि सरकार आने वाली है, अब नहीं आ सकती। जनता समझ चुकी है और जनता आदरणीय योगी जी के नेतृत्व में, राज्य देश के अंदर आदरणीय मोदी जी के नेतृत्व में ये जानती है कि ऐसे ईमानदार नेतृत्व कहाँ मिलेगा, राष्ट्रभक्त कितने मिले, और ये लोग देश बनाने के लिए निकले हैं, इस राष्ट्र को बनाने के लिए निकले और गरीब की खुशहाली के निकले, गरीब के कल्याण के लिए निकले। और ये चौकीदार हैं, ये जनसेवक हैं गाँव के, ये नेता नहीं है, अहंकारी नहीं है, ये पार्टी के लिए और जनता की सेवा करने के लिए जीवन अपना लगा रहे हैं और जनता की सेवा करना है, यही हम सबका धर्म है, यही दायित्व है।
साफ तौर पर उत्तर प्रदेश के पंचायत चुनाव में कहीं ना कहीं इस लड़ाई में अब गांव के स्तर पर तमाम योजनाओं और काम को लेकर के मंत्री, विधायक और सांसद पहुंचेंगे। यही कारण है कि आने वाले चुनाव को लेकर के बीजेपी अभी से एक्टिव मोड में आ गई है। लखनऊ से कैमरामैन नीरज कुमार के साथ अभिषेक मिश्रा।